नमस्कार वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है पेशें आज की प्रमुख खबरें अभेदी के लिए में तबदील राजकोट स्टेडियम ड्रोन से रखी जाएगी नज़र रक्षन अफरीका तथा भारत के बीच यहां 18 अक्टूबर को होने वाले महत्पून तीफरे बंडे मुकावले के दौरान गुजरात में जारी पटेल अरक्षन आंदोलन के समर्थकों के पदर्शन की चेताउनी के बीच मैच के दौरान माधहरा फिंधिया स्टेडियम को मुपफ्तित होकर एक विशे शैली में नारे बाजी कर पदर्शन करेंगे दूफरी और शुकरबार सुभे उगर भीर ने शहर में बने टिकट काउंटर के निकट जमकर हंगामा किया था मेजबान फौराफ्ट केट एसोशियेशन की और से लगाया गया होर्डिंग जला द का गोमान सीएम खटर ने कहा गोमान सफर विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है हरियाना के मुखे मंतरी मनोहरलाल खटर ने गोमान सफर विवादित बयान दिया है करपला जाड लिया कि उनकी बात को तोड मरोड कर पेश किया गया है लालु यादव के आग्याकारी बन गए है नितिश कुमार सुशील मोदी ने कहा भाजपागे बरिफ्ट नेता और विहार के पूर्व उप्मुख्यमंतरी सुशील मोदी ने मुख्यमंतरी नितिश कुमार के महा गठवंदन के उनके साथ ही लालु पुसाद यादव के पुत्र की योगिता और अनुभव के आधार पर जिम्मेदारी देने के बयान पर तंजिकफते हुए कहा कि मुख्यमंतरी जी राज़त सुप्रमों के लिए आग्याकारी हिजमाफ्टर सुवाइस बन गए है मोदी ने अपने ट्वीट के जरिये महा गठवंदन के नेताओं पर निशाना साथते हुए लिखा लालु पसाद ने अपने नोवी पास बेटे को बिहार का नितिश कुमार ने तुरंत कह दिया कि विराज कुमारों को उनकी योगिता और अनुहब के आधार पर जिम्मेदारी देंगे जो अनुहब हिन बेटे क्लरक बनने लायक भी नहीं है उन्हें नितिश कुमार डिप्टी सीम बनाएंगे शाट्रोगन सिन्हा का ट्वेट बं कहा दाल की किमतों पर जरूरी है लगाम बिहार विधान सभा चुनाव के दूसरे चरण के मददान के बीच भाजपा सांसत शातुगन सिन्हा ने डाल की बेतहाशा बढ़ती कीमतों पर केंदर में अपनी ही सरकार पर निशाना साथते हुए तकाल इसे नियंतित करने की सलाह दी है शाटगन के नाम से मशूर अपने बयानों से अक्सर पार्टी को असहज स्थिती में लाने वाले सिन्हा ने ट्विटर पर लिखा है कि इस समय डाल की कीमत ने 200 रुपए से अधिक हो गई है केंदर सरकार को बहुती कीमतों काबू में करने के लिए ततकाल कदम उठाना चाहिए अधित में प्याच की बढ़ी कीमतों ने जो आसू निकाले थे उनको भूलना नहीं चाहिए धोनी की जगे कोई नहीं ले सकता पूर्व कोच गैरी कफ्टन ने कहा बश्च 2011 में टीम इंडिया को विश्वकप चेंपियन बनाने वाले पूर्व कोच रहे गैरी कफ्टन ने कैप्टन कूल महेंदर सिंग धोनी का समर्थन करते हुए कहा कि उनकी जगे कोई भी नहीं ले सकता है कफ्टन ने इंदर के हॉलकर स्टेडियम पर धोनी की शांदार पारी के मज़ा टीवी पर उठाया इस्थानी मीडिया से बाच्चीत में कफ्टन ने कहा कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि लोग धोनी की आलूचना क्यों कर रहे हैं लोग जब कह रहे हैं कि उसे टीम छोड़ कर जाना चाहिए तो मुझे हैरानी हो रही है ये थे अब तक के मुख्य समाचार और जादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए